चलो दोस्तों, शुरू करते हैं Insaf Ka Pujari. बहुत अच्छी कहानी है दोस्तों, ध्यान से सुनना। रामगढ़ गांव का केशव वर्मा एक दिन सख्त बीमार पड़ा और स्वर्ग सिधार गया। उसके तीन बेटों में से बड़े विजय वर्मा और अजय वर्मा विवाहित थे, जबकि उसका छोटा बेटा जय वर्मा अभी अविवाहित था। लेकिन केशव को स्वर्ग सिधारे अभी छह माह भी नहीं बीते थे कि दोनों बहुएं ने अपने देवर जय के विरुद्ध अपने पतियों के कान भरने शुरू कर दिए। जब जब जय अब जवान हो गया जी, उसे भी क्यों नहीं अपने साथ खेत में काम करने को ले जाते? कई दिनों से मैं भी यही सोच रहा हूँ। क्यों जी, कब तक अपने जवान भाई को खाट पर बिठाकर खिलाते रहेंगे? खेत में काम करे दोनों बड़े भाई और मौज उड़ाए छोटा भाई, वाह क्या बात है। तुम ठीक कहते हो बिमला, इस विषय में मैं बड़े भैया से बात करूंगा। आखिर जय कब तक निठल्ला बैठा हमारे सर पर खाता रहेगा? और एक दिन, जय तुम हर समय निठल्लों की तरह घूमते ही रहोगे या कुछ घर के कामकाज में भी हाथ बटाओगे? आज समय पर घर आ, घर आकर दूध दूध जाना। बहुत अच्छा भाभी। जब दूध दूहने के समय जय घर नहीं पहुंचा। दीदी, अब तो जय की हरकतें बर्दाश्त नहीं होती। उसे रोज खाने को तो कटोरी भर मक्खन चाहिए, लेकिन दूध दूहने के नाम पर उसकी नानी मरती है। हूँ, चिंता मत करो बहन, आज मैं उसे अच्छी तरह मक्खन खिलाऊंगी। रात को जब तीनों भाई भोजन करने बैठे, क्या बात है भाभी, आज तुमने मक्खन नहीं दिया मुझे? तुम मक्खन की बात करते हो, मैं तो आज तुम्हें रोटी भी नहीं दे न देती। वह तो और दोनों भाभी जय को तरह तरह के ताने देने लगी। उनकी चकचक से बड़ा भाई विजय झुंझला उठा। अब बस भी करो भगवान, हम दोनों को तो शांति से भोजन करने दो। इस निकम्मे के लिए हम दोनों के खाने का मज़ा क्यों खराब करती हो? विजय का कहा जय को चुभ गया। हम तो बड़े भैया भी अब घर में मेरी गिनती नहीं करते, जैसे मैं कोई हूँ हूँ ही नहीं। तभी मझले भाई अजय ने मक्खन मांगा। भाभी तनिक मक्खन तो और देना। अभी लो देवर जी। बड़ी भाभी रानी ने करछी से जैसे ही अजय की कटोरी में मक्खन डाला, जय अपना अपमान महसूस कर उठ खड़ा हुआ। जय थाली में अन्न छोड़कर जा रहे हो, जब परिश्रम करके अन्न लाओ तब दिखाना इतने नखरे। ठीक है भाभी, अब मैं उसी दिन इस घर में भोजन करूंगा जब मुझे मुझ में अन्न जुटाने की क्षमता हो जाएगी। दोनों और जय अपने कमरे में जाकर भूखे पेट ही सो गया। दोनों बड़े भाइयों ने भी उसकी सुध बुध लेने की जरूरत नहीं समझी। दूसरे दिन सुबह, जय तुम्हें अपनी भाभी से अपने रात के व्यवहार के लिए क्षमा मांगनी चाहिए। बड़े भैया, रात को मेरी नहीं बड़ी भाभी का व्यवहार गलत था। यदि मैं कमाता नहीं हूँ तो इसका मतलब यह तो नहीं कि वे मुझे बात बात पर ताने देती रहे। मैं उनसे हरगिज माफ़ी नहीं मांगूंगा।
इतना क्रोध ठीक नहीं होता जय, तुम्हारी भाभी ने कल जो कुछ कहा वह ठीक ही तो कहा था। अगर अब तुम सयाने हो गए हो, अब तुम्हें अप, हमारे ऊपर बोझ बने नहीं रहना चाहिए। हमारे काम में हाथ बटाना चाहिए और मेहनत करके खाना चाहिए। ठीक है भैया, यदि आपकी ऐसी इच्छा तो कल से मैं अपने हिस्से के खेत में खेती करूँगा और अपनी और अपनी मेहनत का ही खाऊँगा। अपने हिस्से के खेत में खेती करोगे, यह क्या बकवास है? जय खेत उसी का होता है जो उसमें मेहनत करे, उसका खून पसीना बहाए, अपना खून पसीना बहाए, और यह सब हम दोनों भाई कर रहे हैं, तुम नहीं। इसलिए सारी ज़मीन जायदाद पर मेरा और अजय का अधिकार है, तुम्हारा उस पर कोई हक नहीं। यह मेरे साथ सरासर अन्याय धोखा है। यह ठीक है कि मैं आप लोगों के साथ खेत पर काम नहीं करता, लेकिन ज़मीन जायदाद पर मेरा भी बराबर का हक है। और यदि आप मुझे अपने साथ नहीं रखना चाहते और मुझे अपने ऊपर बोझ समझते हैं तो मुझे मेरा हिस्सा देकर अलग कर दीजिए। मैं अपना कमाऊंगा और अपना ही खाऊंगा। क्या? तभी मझला भाई अजय भी वहाँ पहुँचा। सुना अजय, जय जय क्या कह रहा है? यह ज़मीन जायदाद में अपना हिस्सा मांगता है। हाँ, मुझे मेरा हिस्सा चाहिए। यदि आप लोगों ने मेरा हक मुझे नहीं दिलाया, नहीं दिया तो मैं पंचायत बुलाऊंगा, अदालत का दरवाज़ा खटखटाऊंगा। तड़ाक। आ नीच कमीने, एक तो कोई भी काम नहीं करता, ऊपर से बड़े भैया से जबान लड़ाता है। निकल जा इस घर से कामचोर, आज से हमारा तेरा कोई नाता नहीं। और सुनो जय, हम तुम्हें ज़मीन जायदाद में से एक फूटी कौड़ी भी नहीं देंगे। तुम्हें जो करना हो कर सकते हो। अपने भाइयों के व्यवहार पर जय की आंखों में आस व्यवहार पर जय की आंखों में आंसू छलछलाए। ठीक है भैया, मैं इसी समय घर छोड़कर जा रहा हूँ, लेकिन ध्यान रखना एक दिन आप लोगों को अपने किए पर ज़रूर पछताना पड़ेगा। और जय उसी समय घर छोड़कर चल दिया। यह ठीक नहीं हुआ, जब गांव वाले सुनेंगे तो हम क्या कहेंगे हम। अब छोड़ो भी इस बात को भैया, गांव वाले पूछेंगे तो कह देंगे कि जय कहीं घूमने गया है। और यदि जय ने जाते जाते गांव वालों को सब कुछ बता दिया तो मुझे विश्वास है वह मूर्ख ऐसा हरगिज नहीं करेगा। इधर जब जय अपने गांव से बहुत दूर निकल आया तो थक कर एक पेड़ के नीचे ठहर गया। घर छोड़कर आ तो गया, परंतु अब जाऊंगा कहाँ और करूँगा क्या? लेकिन शीघ्र ही कोई बात नहीं, जब मन में दृढ़ निश्चय हो तो मंजिल भी मिली जाएगी। दो दिन बाद जय भूखा प्यासा अपने राज्य की राजधानी राजनगर में जा पहुंचा। आहा, हमारे देश की राजधानी इतनी सुंदर हो गई, ऐसा तो मैंने सोचा भी नहीं था। इतना बड़ा नगर है यहाँ। यहाँ मुझे कोई छोटा मोटा काम ज़रूर मिल जाएगा, लेकिन चलकर पहले कुछ खा पी लूँ, फिर काम की तलाश करूँगा। वह एक भोजनालय में पहुँचा। श्रीमान, मैं एक परदेशी हूँ, मुझे भोजन करना है, परंतु मेरे पास भोजन का मूल्य चुकाने के लिए धन नहीं है। फिर उसने उसे आप उसने उसे आप बीती सुना दी। दुकान का मालिक एक दयालु इंसान था। कोई बात नहीं युवक, पंद्रह दिन तक तुम उधार में भोजन कर सकते हो, लेकिन धन का जुगाड़ होते ही मेरा उधार चुकता करना तुम्हारा पहला कर्तव्य होगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद श्रीमान, मैं आपकी बात ध्यान रखूँगा।
कुछ खा पी कर जय काम की खोज में लग गया। कोई काम मिलेगा सेठ जी? इस समय तो कोई काम नहीं है युवक, लेकिन कुछ दिन बाद आना, तुम्हें काम अवश्य मिलेगा। इसी तरह कई दिन बीत गए। दिन के समय वह काम की तलाश करता और रात उधर उधार वाले भोजनालय से खा पी कर नगर के एक बाग में सोकर बिता देता। काम की तलाश करते करते आज पूरा एक सप्ताह बीत चुका है, लेकिन अभी तक कोई काम नहीं मिला। कैसे चुकाऊंगा खाने का उधार? हे भगवान, मुझे रास्ता दिखा, मुझ पर दया कर। एक दिन जब फटे हाल जय उसी उधार वाले भोजनालय में भोजन कर रहा था, डम डम, वो शायद कोई मुनादी की जा रही है, मुझे भी सुननी चाहिए, हो सकता है मेरे लिए कोई काम की बात निकल आए। और जय उठकर वहां पहुंच गया। भाइयों, जैसा कि आप सभी को विदित है कि छह महीने से हमारे महाराज राज्य के महामंत्री स्वर्गीय वीर सिंह जी के निधन के बाद से नए महामंत्री का चुनाव करने में लगे हैं, लेकिन अभी तक उन्हें महामंत्री के पद के लिए कोई उपयुक्त आदमी नहीं मिला है। अतः यदि आप में से कोई चाहे तो वह भी महामंत्री पद के लिए उचित परीक्षा देकर अपना भाग्य आजमा सकता है। बोलो महाराज श्री विजयपाल की जय। मुनादी सुनकर जय सीधा भोजनालय के मालिक चारुदत्त के पास पहुंचा। काका, मेरी इच्छा है कि मैं भी महामंत्री पद के चुनाव में अपना भाग्य आजमा कर देखूं। क्या आप मेरी कुछ मदद करेंगे? अरे लड़के, कहीं तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया है? अरे भाई, देश के जाने माने बड़े बड़े ज्ञानी पंडित इस चुनाव चुनाव में अयोग्य साबित हो चुके हैं, फिर भला तुम फटे हाल क्या योग्य साबित होगे? मेरी मानो तो इस विचार को अपने मन से निकाल दो और किसी अन्य काम की तलाश में जुटे रहो। देखना एक दिन तुम्हें अच्छा काम जरूर मिलेगा। लेकिन काका, कोशिश कर देखने में हर्ज ही क्या है? ठीक है बाबा, जब तुम नहीं मानते तो जाओ और कोशिश कर देखो। परंतु एक अड़चन है काका। वह क्या? मेरे पास ढंग के कपड़े नहीं है। चलो इस अड़चन को मैं हल कर दूंगा। भोजनालय के मालिक ने एक ही दिन में एक सुंदर कुर्ता पजामा जय के लिए बनवा दिया। वाह, इस कुर्ते पजामे में तो तुम बिल्कुल खानदानी राजपूत जैसे लगते हो। मुझे आशीर्वाद दीजिए काका कि मैं इस इम्तिहान इम्तिहान में सफल हूँ। अरे अरे, बस रहने दो जय। न जाने तुमने मुझ पर ऐसा क्या जादू कर दिया है। तुमने मुझ पर ऐसा क्या जादू कर दिया कि मैं आजकल हर समय तुम्हारे ही विषय में सोचता रहता हूँ। अच्छा अब जाओ, भगवान तुम्हें सफलता प्रदान करे। बूढ़े दुकानदार चारुदत्त से आशीर्वाद लेकर जय राज राजमहल की ओर चल पड़ा। जब वह राजमहल पहुंचा तो वहां उसे पहले से ही महामंत्री पद के लिए एक लंबी कतार लगी दिखाई दी। श्रीमान जी, क्या यह कतार महामंत्री पद के उम्मीदवारों की है? हाँ, यदि तुम भी इसी पद के लिए आए हो तो सबसे पीछे जाकर खड़े हो जाओ। और जय कतार में सबसे पीछे जाकर चुपचाप खड़ा हो गया। थोड़ी देर बाद महल के भीतर से सूचना आई, द्वारपाल जी, श्री महाराज का आदेश है कि सभी मान्य उम्मीदवारों को दरबार में प्रस्तुत किया जाए। ठीक है।
आप सभी इनके साथ जाइए। सभी उम्मीदवार राज्य कर्मचारी के पीछे पीछे चल पड़े। कर्मचारी ने उन्हें महल के भीतर एक कक्ष में ले जाकर बिठा दिया। अब आप सब एक एक करके उस मार्ग से होकर दरबार में महाराज से मिलने जाए। कर्मचारी द्वारा बताए गए द्वार से होकर एक एक कर सभी राजा से मिलने जाने लगे। अंत में जय की बारी आई। जाइए श्रीमान, अब आप भी महाराज से जाकर मिलिए, धन्यवाद। लेकिन जब जय उस द्वार से होकर एक दूसरे कमरे में पहुँचा, ठहरो भाई, पहले मेरी दक्षिणा दो, फिर आगे बढ़ो। दक्षिणा? हाँ दक्षिणा, जो भी व्यक्ति राजा से मिलने जाता है, वह मुझे कुछ न कुछ देकर ही जाता है। अतः तुम भी मेरी दक्षिणा मुझे दो और आगे बढ़ो, वरना मैं तुम्हें आगे नहीं जाने दूँगा। लेकिन मेरे पास तो इस वक्त फूटी कौड़ी भी नहीं है। तब भी चिंता की कोई बात नहीं, यदि तुम महामंत्री नहीं भी बन सके तो भी श्री महाराज जी तुम्हें चार स्वर्ण मुद्राएँ इनाम में देंगे। यदि तुम लौटते वक्त ही मुझे कुछ देने का वादा करो तो मैं तुम्हें आगे जाने दे सकता हूँ। विश्व तुम बेटा, मेरा नाम भी जय वर्मा, ऐसी दक्षिणा दूँगा कि जीवन भर याद रखोगे। लेकिन प्रकट में वह बोला, ठीक है भाई, महाराज जी नाम में मुझे जो कुछ भी देंगे उसमें से आधा हिस्सा मैं तुम्हें दे दूँगा। ठीक है, मुझे मंजूर है श्रीमान, अब आप आराम से स्मारक से होकर आगे बढ़िए। लेकिन इससे पहले कि जय उस स्मारक की ओर बढ़ता, दो राज राज कर्मचारी और वहाँ पहुँचे। वह दोनों भी पहले कर्मचारी की तरह जय से रिश्वत मांगने लगे। ठीक है भाई, इन्हें आधा देकर जो आधा बचेगा उसमें से तुम दोनों आधा आधा बांट लेना। अब तो मुझे दरबार में जाने दो। अवसर श्रीमान, हम दोनों आपको दरबार में ले जाने के लिए आए थे, चलिए शीघ्र ही। युवक, क्या तुम जानते हो कि तुम यहाँ किस लिए आए हो? हाँ महाराज, महामंत्री पद के लिए परीक्षा देने आया हूँ। लेकिन युवक, मुझे तो तुम ऐसी कोई खूबी नहीं दिखाई देती जिससे प्रभावित होकर हम तुम्हें महामंत्री का पद सौंप कर निश्चित हो सके। आप ठीक कहते हैं महाराज, वास्तव में मैं एक गरीब और अयोग्य इंसान हूँ, इसलिए मैंने भी महामंत्री बनने का फैसला बदल दिया है। लेकिन महाराज, मेरी आपसे एक विनती ज़रूर है, आशा है आप मुझे निराश नहीं करेंगे। महाराज विजयपाल जय के एक निडर और साहसी युवक होने पर प्रसन्न हो बोले, युवक तुम पहले उम्मीदवार हो जिसने हमसे निर्भय होकर बात की, हम वचन देते हैं कि हम तुम्हें निराश नहीं करेंगे। बोलो, क्या विनती है तुम्हारी? महाराज, आप महामंत्री के चुनाव में असफल होने वाले व्यक्ति को चार स्वर्ण मुद्राएँ देकर विदा करते हैं ना? मैं चाहता हूँ, चुप क्यों हो गए युवक, तुम्हें जो कुछ कहना निसंकोच होकर कहो। तो सुनिए महाराज, मुझे चार स्वर्ण मुद्राएँ देने के बदले इसी समय पूरे सौ कोड़े लगाने का आदेश दिया जाए। वो नहीं, क्या? युवक, तुम होश में तो हो, जानते हो तुम पागलपन में क्या कह रहे हो? मैं पूरी तरह होश में हूँ महाराज, और जो कुछ भी कह रहा हूँ बिल्कुल सोच समझ कर कह रहा हूँ। कृपया आप अपना वचन निभाइए और मुझे सौ कोड़े मारे जाने का आदेश दीजिए।
जय की दर्दा दृढ़ता भरी बात सुनकर राजा दुविधा में पड़ गया, लेकिन फिर कुछ सोचकर उसने दरबार में ही बैठे सेनापति कदम सेन को आदेश दिया, सेनापति जी, आप स्वयं अपने हाथों से इस युवक को सौ कोड़े लगाए। जो आज्ञा महाराज। सेनापति कदम सेन के आदेश पर एक सिपाही कोड़ा ले आया। उप कितनी विचित्र सजा देनी पड़ेगी आज मुझे। चलो युवक, सौ कोड़े खाने के लिए तैयार हो जाओ। ठहरिए सेनापति जी। अब क्या हुआ युवक? महाराज, आपका धन्यवाद कि आपकी मेहरबानी करके मेरी आपने मेहरबानी करके मेरी विनती मान ली, परंतु परंतु क्या युवक? महाराज, कोड़े खाने से पहले मैं महल के उन तीन राज कर राज कर्मचारियों से मिलना चाहता हूँ, जिनके ज़रिए मैं राज दरबार तक पहुँचा हूँ, ताकि वे भी मुझे मिलने वाले इनाम का अपनी आँखों, मिलने वाले इनाम को अपनी आँखों से देख सके और ईमानदारी से अपना हिस्सा भी प्राप्त कर सके। हम कुछ समझे नहीं युवक। पहले आप उन्हें बुलवा लीजिए महाराज, फिर मैं आपको सारी बात भी समझा दूँगा। ठीक है। सैनिकों, जाओ उन दोनों, उन तीनों राजकर्मचारियों को इसी समय हमारे सामने पेश करो। जो आज्ञा महाराज। और जब सैनिक उन तीनों राजकर्मियों को लेकर दरबार में हाजिर हुए, तब तब तक जय महाराज को उनकी सारी करतूतें बता चुका था। महाराज, यही है वे तीनों नेक महाशय जिनकी कृपा से मैं आप तक पहुँच सका। कृपा वह इनाम मुझे न देकर इन तीनों में बांट दे, एक को आधा और बाकी दोनों को शेष, आधे में से आधा आधा। मैंने इनसे यही वादा किया था। सैनिकों इनमें से पहले कर्मचारी को पचास कोड़े और बाकी दोनों को पच्चीस पच्चीस कोड़े इनाम में दे दो। तभी वहाँ बैठे राजगुरु अपने सिंहासन से उठ खड़े हुए, ठहरो राजन, वो क्या बात है गुरुदेव? राजगुरु महाराज के पास आकर उन्हें उनके कान में कुछ फुसफुसाया, जिसे सुनकर महाराज चौंक उठे। क्या? अगले पल तुम्हारा नाम क्या है युवक? मुझे जय वर्मा कहते हैं महाराज। गुरुदेव, इनका नाम जय वर्मा है, आप घोषणा करें। ठीक है राजन। राजगुरु ने घोषणा की। बड़े ही हर्ष के साथ दरबार में उपस्थित सभी जनों को सूचित किया जाता है कि जय वर्मा महामंत्री पद के लिए उपयुक्त उम्मीदवार साबित हुए हैं, अतः उन्हें आज से राज्य का महामंत्री नियुक्त किया जाता है। अरे ओ नहीं, आप लोगों को आश्चर्य हो रहा होगा कि हमने ऐसा निर्णय क्यों लिया। सुनिए, मैं आप लोगों को बताता हूँ। दरअसल ये तीनों कर्मचारी और कोई नहीं, राज्य के तीन मंत्री हैं, जिन्हें स्वयं मैंने महामंत्री पद के लिए आने वाले हर उम्मीदवार की प्रथम परीक्षा के लिए नियुक्त किया था। छह महीने से आने वाले हर व्यक्ति ने इन तीनों मंत्रियों आने वाले हर व्यक्तियों से इन तीनों मंत्रियों ने रिश्वत मांगी और सभी ने, जिनमें कई महामंत्री बनने योग्य भी थे, रिश्वत दी और रिश्वत देकर हमारी परीक्षा में असफल हो गए। जयवर्मा प्रथम व्यक्ति है जिसने महल के भीतर व्याप्त इसे भ्रष्टाचार समझा और इन्हें भ्रष्टाचारी समझकर इनका भंडा फोड़ने का साहस किया।
जो व्यक्ति महल में व्याप्त भ्रष्टाचार पर नज़र नहीं रख सकते, वे भला महामंत्री बनने पर राज्य के भीतर फैले भ्रष्टाचार पर नज़र कैसे रख सकते थे? लेकिन जयवर्मा इस परीक्षा में बिल्कुल सफल निकले। अतः मैं उनसे आग्रह करता हूँ कि वह महामंत्री के आसन पर विराजे। असलियत जानते दरबार में बैठे हुए सभी उम्मीदवार जिन्होंने रिश्वत दी थी, मन ही मन पछताने लगे, जबकि जयवर्मा को एक तलवार देकर सम्मानित किया गया। वारे भाग्य, तेरा भी जवाब नहीं। लीजिए महामंत्री जी, महाराज की ओर से यह तलवार आपको अपने कर्तव्य पालन के लिए दी जाती है। तलवार ग्रहण करने के पश्चात आदरणीय राजगुरु जी, श्री महाराज जी और दरबार में उपस्थित सभी सज्जनों, मैं आप सभी को विश्वास दिलाता हूँ कि मैं महामंत्री पद को अपने जीवित रहते कभी कलंकित नहीं होने दूँगा और अपने कर्तव्य का पालन करने के लिए मुझे अपनी जान की बाजी भी लगानी पड़ी तो कदापि पीछे नहीं हटूँगा। महामंत्री जयवर्मा की जय हो। और महामंत्री जयवर्मा की सूझबूझ से राजनगर एक वर्ष में ही अविश्वसनीय ढंग से उन्नति के चरम शिखर पर पहुँच गया। जयवर्मा ने सेनापति कदम सेन से सलाह मशवरा करके सैन्य शक्ति भी बढ़ा ली। लेकिन एक दिन जब राजनगर का एक गुप्तचर यह संदेश लेकर आया कि जल्द ही पड़ोसी देश मेघातपुर का राजा उनके देश पर भयानक आक्रमण करने वाला है तो राजा विजयपाल चिंतित हो उठे। अब क्या होगा महामंत्री जी? आप नायक के चिंतित हो रहे महाराज, हमें दुश्मनों से डरने की जरा भी जरूरत नहीं है। महामंत्री जी, आप शायद नहीं जानते कि मेघातपुर कितना शक्तिशाली देश है। उनकी सैन्य शक्ति हमसे बहुत अधिक है। हमारे मुट्ठी भर सैनिक उनका चंद घड़ी भी मुकाबला नहीं कर पाएँगे। सेनापति जी, कृपया आप महाराज को हमारी सैन्य शक्ति के बारे में बताइए। महाराज, हमारी सैन्य शक्ति इस एक वर्ष में, इस एक वर्ष में पहले से बीस गुना अधिक हो गई है और अब हमारी शक्ति यह है कि मेघातपुर हमें नहीं बल्कि हम मेघातपुर को आसानी से जीत सकते हैं। क्या सच? हाँ महाराज, यह सच है। तब तो हमें मेघातपुर को हमला करने का मौका ही नहीं देना चाहिए। आपकी क्या राय है महामंत्री जी? आपका विचार ठीक है महाराज, इससे पहले कि दुश्मन हमारी सीमा में घुसे, हमें उनके देश में घुसकर उन पर टूट पड़ना चाहिए, ताकि हमारे देश पर युद्ध के भयंकर परिणाम की कोई आँच न आए, परिणामों की कोई आँच न आए। तो ठीक है सेनापति जी, आप कल साँझ तक युद्ध की पूरी तैयारियाँ कर लीजिए। हम कल रात ही मेघातपुर पर आक्रमण करेंगे। जो आज्ञा महाराज। और अगले पल दिन रात के सम, दिन रात के समय राजा विजयपाल सिंह ने सेनापति और जयवर्मा के साथ एक विशाल सेना लेकर एकाएक ही मेघातपुर पर आक्रमण कर दिया। आ उफा। दो दिन के घमासान युद्ध के पश्चात मेघातपुर का राजा सोमदत्त जयवर्मा के काबू में आ गया। रहम महामंत्री जयवर्मा रहम। शत्रु पर रहम करके राजा पृथ्वीराज को एक दिन धोखा ही खाना पड़ा था मेघात राज, लेकिन मैं ऐसी मूर्खता नहीं करूँगा। और आई।
अपने राजा के मरते मेघातपुर सेना ने आत्मसमर्पण कर दिया। फिर राज परिवार व तमाम मंत्री गणों को कैद करके बंदी घर में डालने के बाद सेनापति जी मेघातपुर तो हमने जीत लिया, परंतु इतने बड़े राज्य का शासन हम कैसे संभाल पाएँगे? महाराज महामंत्री जयवर्मा के रहते आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। वह आपने भी खूब राह दिखाई सेनापति जी। यहाँ का शासन संभालने के लिए जैसे बढ़कर उपयुक्त व्यक्ति हमें और कौन मिलेगा? हम इसी समय यहाँ का शासन महामंत्री जय के सुपुर्द करते हैं। क्यों जा, को जय, तुम्हें तो इसमें कोई ऐतराज़ नहीं। मैं इस लायक तो नहीं महाराज, लेकिन फिर भी जैसी आपकी आज्ञा। जयवर्मा महामंत्री बनने के बाद राजगुरु के साथ रहते हुए राजनीति में बहुत प्रवीण हो चुका था। अतः शासन संभालने के कुछ ही दिनों बाद चतुर जयवर्मा ने राजा विजयपाल को राजनगर वापस भेज दिया। महामंत्री जी, मैं समझा नहीं कि आपने महाराज को यहाँ से राजनगर जाने की सलाह क्यों दी? महाराज दयालु सेनापति जी, बंदियों को सज़ा देना और वह भी राजबंदियों को साथ वे ऐसा नहीं कर पाते। यदि वे यहाँ एक आध होते तो ज़रूर दया करके एक आध शत्रु को क्षमा कर देते, जबकि अब मैं शत्रुओं को जड़ से समाप्त कर दूँगा। आप धन्य है महामंत्री जी, लगता राजनीति में आप राजगुरु जी को पीछे छोड़ चुके हैं। मेरी ओर से आप बिल्कुल स्वतंत्र हैं। धन्यवाद सेनापति जी, अब मैं और निश्चिंत हो गया। फिर जयवर्मा ने क्रूर और कठोर बनकर मेघातपुर राज परिवार के एक एक सदस्य को अपने आदेश से मौत के घाट उतरवा दिया। महामंत्री जी, अब मेघातपुर राज्य में हमारा कोई शत्रु जीवित नहीं रहा। यदि आपकी इजाज़त हो तो मैं वापस राजनगर लौट जाऊँ। नहीं सेनापति जी, नहीं, अभी हमारा संतुष्ट होकर बैठ जाना उचित नहीं होगा। सुनिए, मैं चाहता हूँ कि आप कुछ दिन यहीं रहकर मेघातपुर और उसकी सीमाओं पर नज़र रखें। मैं राजनगर जाकर यहाँ के कुछ ज़रूरी मैं राजनगर जाकर यहाँ के लिए कुछ ज़रूरी व्यवस्था करता हूँ। ठीक है, जैसी आपकी इच्छा। उधर राजनगर में, इधर राजनगर में। महारानी, क्यों न हम जयवर्मा से अपनी इकलौती बेटी मीरा का विवाह कर दे। जयवर्मा जैसा योग्य भद्र व बहादुर वर हमें अपनी बेटी के लिए कोई और के लिए और कोई नहीं मिलेगा। आपने तो मेरे मुख की बात छीन ली महाराज, यह शुभ कार्य जितनी जल्दी हो जाए उतना ही अच्छा है। ठीक है, मैं जैसे बात करूँगा, मुझे विश्वास है वह इस रिश्ते से इनकार नहीं करेगा। उधर राजनगर के रामगढ़ गाँव में, उफ, यह पत्थर तो हिलने का नाम तक नहीं ले रहा। भैया, यह नया खेत हमने बेकार ही खरीदा, सारी ज़मीन ही बंजर है। इसकी सफ़ाई करते करते तो हम सूख कर काटा हो गए हैं। अब ले लिया तो सो ले लिया, आओ एक बार फिर कोशिश करके देखते हैं। ठीक है, चलिए आप उधर से ज़ोर लगाइए, मैं इधर से लगाता हूँ। दोनों एक बार फिर उस पत्थर को हटाने में जुट गए। अजय, थोड़ी और शक्ति से ठेलो। अम अफ।
विजय ढलान की ओर खड़ा था तो अजय द्वारा पूरी शक्ति से पत्थर ढेलने पर पत्थर अचानक ही विजय के दोनों हाथों के ऊपर आ गिरा। आई, ओ नहीं! अजय ने उस पत्थर को हटाने की लाख कोशिश की, लेकिन वह पत्थर नहीं हटा सका। तब तक विजय बेहोश हो चुका था। जल्द ही किसी को मदद के लिए बुला बुलाऊं वरना भैया के प्राणों पर बनाएगी। गाँव वालों की मदद से विजय के प्राण तो बच गए, लेकिन इस दुर्घटना में उसके दोनों हाथ जाते रहे। आ रानी, यह क्या हो गया? आज मुझे जय की बहुत याद आ रही है। हमने उसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया था। शायद ईश्वर ने मुझे उसी की सजा दी है। आपके दोनों हाथ कटने के बाद से तो अजय और बिमला का व्यवहार हम दोनों के प्रति भी बदलने लगा है। कुछ दिन बीतते मझली बहू बिमला अपना असली रूप दिखाने लगी। अजी रानी जी, पति सेवा से छुट्टी मिले तो कुछ घर का काम भी कर लिया करो। मैं तुम सबकी दासी तो हूँ नहीं जो हर समय कोल्हू के बैल की तरह अकेली ही पिसती रहूँ। पता नहीं भगवान भी हमें किस जन्म की सजा दे रहा है। उधर वो दिन रात बंजर ज़मीन पर खून पसीना एक कर रहे हैं, इधर मैं घर का सारा काम करते करते कमर तोड़ रही हूँ। सच हमारे तो भाग्य ही फूट गए। मजली बहू के जाते रानी फूट फूट कर रोने लगी। आज स्वामी अब और नहीं सहा जाता, धीरज रखो रानी, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन कुछ ही महीनों में अजय और उसकी पत्नी के व्यवहार से तंग आकर विजय और रानी को घर छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा। चलो इन निकम्मों से पल्ला तो छुटा, अब हम इस, इस सारी संपत्ति के अकेले मालिक हैं। अजय ये को क्यों भूलते हो कि तुम्हारे दोनों भाइयों को घर छोड़ने पर मेरे वाक्य बाणों ने ही मजबूर किया है। तुम ठीक कहते हो भाग्यवान। हा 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 हा। विजय और उसकी पत्नी बेघर हो सड़कों पर मारे मारे फिरने लगे। रानी, मैंने जय के साथ जो व्यवहार किया था, आज उसी का फल मुझे मिल रहा है। स्वामी, मैंने भी डायन बिमला के कहने में आकर जय को बहुत सताया था, उसी का ही फल पा रही हूँ। कुछ ही दिनों में उनकी यह हालत होगी कि कोई कुछ दे देता तो खा लेते, भूखे ही किसी मंदिर की सीढ़ियों पर पड़े रहते, वरना भूखे ही मजबूरी में दोनों बंजारों का सा जी, जीवन जीने लगे, आज यहाँ तो कल वहाँ। और फिर दोनों भटकते भटकते एक दिन राजनगर जा पहुँचे। आप भूख के मारे अब एक कदम भी नहीं चला जाता। तुम मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो रानी और कहीं चली जाओ। आखिर कब तक मेरे साथ दर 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 बदर की ठोकरें खाती फिरोगी? ऐसा न कहिए स्वामी, आप यहाँ बैठिए, मैं किसी दुकान से कुछ खाने का बंदोबस्त करती हूँ। लेकिन हमारे पास तो फूटी कौड़ी भी नहीं है, फिर तुम खाने का प्रबंध कैसे करोगी? शायद कहीं बर्तन आदि साफ करने के काम के बदले ही कुछ रोटियाँ मिल जाए। आप यहीं बैठिए, मैं कोशिश करती हूँ। भाग्य भी अजीब खेल खेलता। रानी उसी बूढ़े दुकान के मालिक के पास पहुँची जिसके पास दो वर्ष पहले कभी इसी प्रकार उसका छोटा देवर जय भूखा प्यासा पहुँचा था। बाबा, मेरे पति अपाहिज है, क्या मुझे कुछ काम देकर बदले में आप हम दोनों को भोजन देने की कृपा करेंगे? हम परदेसी हैं। कोई बात नहीं बेटी, तुम कुछ बर्तन रोज यहाँ आकर मांज दिया करना और दोनों भोजन कर लिया करना। लो, पहले तुम दोनों खा पी लो, फिर तुम अपना काम आरंभ करना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद बाबा। अपने पति के साथ भोजन करने के बाद रानी उसी दिन से भोजनालय में बर्तन मांजने का काम करने लगी। जबकि भोजनालय के बाहर बैठे पायज विजय को लोग भिखारी समझ उसके सामने पैसे डालने लगे। आ यह दिन भी देखना पड़ेगा, कभी सोचा भी नहीं था। इसी तरह एक एक कर कई रोज गुजर गए। एक दिन दो घुड़सवार सैनिकों ने उसी मार्ग पर आकर जनसाधारण को संबोधित किया। सभी लोग सावधान रहे, महामंत्री जी की सवारी इस ओर से राजमहल को जाएगी, कोई भी मार्ग में व्यवधान डालने की कोशिश न करे। एक आदमी ने यह खबर भोजनालय के मालिक को दी। अरे चारू काका, सुनते हो महामंत्री जी आज इसी मार्ग से राजमहल जा रहे हैं। क्यों वे आज भी तुमसे मिलकर जाएँगे? क्या वे आज भी तुमसे मिलकर जाएँगे? क्यों नहीं मिलेगा? वह एक महान आदमी है, काका कहकर अब भी मेरे पैर छूता है रे। लेकिन अब तो यह मेघातपुर के कार्यवाहक राजा है। काका, क्या अब भी? मुझे विश्वास है वह आज भी मेरे पास ज़रूर आएगा। उसके लिए फूलों का एक हार ले आओ, अभी लाता हूँ काका। उधर घोषणा करने के पश्चात दोनों घुड़सवार सैनिक जैसे ही आगे बढ़े, उनकी नज़र भोजनालय के बाहर बैठे अपाहिज फटियाल भिखारी से विजय पर पड़ी। अरे रामदत्त भैया, इस भिखारी को यहाँ से हटाओ, महामंत्री जी से यहाँ देखेंगे तो क्या सोचेंगे? अरे इस भिखारी पर तो मेरी नज़र पड़ी नहीं थी, ठहरो अभी भगाता हूँ इसे। क्यों रे भिखारी के बच्चे, क्या तूने हमारी बात सुन नहीं सुनी? कुछ ही देर में यहाँ से महामंत्री जी की सवारी गुजरने वाली, जल्दी से भाग जा यहाँ से, वरना कोड़े मार मार कर खाल खींच लूँगा। भागता हूँ सरकार, अभी भागता हूँ। लेकिन वह सैनिक अभी विजय को वहाँ से हटा भी नहीं पाया था कि महामंत्री जय वर्मा की सवारी आ पहुँची। महामंत्री की जय हो, महामंत्री जय वर्मा जिंदाबाद। जय वर्मा सीधा चारू काका के द्वार पर आकर रुका। काका द्वार पर उसके स्वागत को खड़े थे, परंतु तभी घोड़े पर बैठे जय की नज़र एक और खड़े अपने भाई विजय और भाभी रानी पर पड़ी। भैया इस रूप में दोनों हाथ नहीं है, भगवान यह तूने क्या किया? मेरे भैया को लूला बना दिया और भाभी को भिखारिन। महामंत्री जय वर्मा की जय, महामंत्री की जय। रुक क्यों गए बेटा, ला आओ मेरे सीने से लग जाओ। यह मुबारक दिन देखने के लिए न जाने कब से मेरी आंखें तरस रही थी। लेकिन जय ने जैसे काका की बात सुनी नहीं थी, वह अपने घोड़े से कूदकर सीधा अपने बड़े भाई के पास पहुंचा और उनके पाँव से लिपटकर फूट फूट कर रोने लगा। भैया मैं आपका जय हूँ भैया, यह आपको क्या हो गया भैया? आप वे हाथ कहाँ छोड़ आए जो बचपन में मुझे झुला झुलाया करते थे? बताओ ना बड़े भैया, कहाँ छोड़ आए आप उन पवित्र हाथों को जो प्यार से मेरे गाल थपथपाया करते थे? अरे बाप रे, यह भिखारी तो महामंत्री जी का बड़ा भाई निकला। अरे इधर जय को पहचानते विजय और उनकी पत्नी की आंखों में आंसू आ गए। जय मेरे भाई, मेरे बेटे, देवर जी, शीघ्र ही वहाँ उपस्थित लोगों को यह समझते देर नहीं लगी कि वह लूला भिखारी सा दिखने वाला व्यक्ति राज्य के महामंत्री का बड़ा भाई है। उपस्थित जनता और सैनिकों का मन अपने चहेते महामंत्री के लिए और भी श्रद्धा से भर उठा, जबकि जय अपने भाई और भाभी को लेकर चारू काका के पास पहुँचा। काका, आज मुझे क्षमा कर दे, मैं आपके पास बैठ नहीं सकूँगा, इनसे मिलिए, मेरे बड़े भैया और भाभी हैं। जानता हूँ बेटे, तुम इन्हें अपने साथ ले जाओ। तुम मैं तुम तुमने अपने बड़े भाई भाभी को जो आदर सत्कार दिया, उससे आज मेरा भी सिर तुम्हारे प्रति श्रद्धा से झुका जा रहा है। तुम महान हो बेटे, महान हो। जयवर्मा अपने बड़े भाई और भाभी को अपने निवास में ले आया और जब उस, उसे उनसे अजय और उसकी पत्नी की करतूतों का पता चला, अजय भैया ने आपके साथ जो सलूक किया उसके लिए भगवान भी उसे क्षमा नहीं करेगा। खैर, अब आप लोगों को दुखिया परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। आज से इसे अपना ही घर समझो। तुम कितने अच्छे हो जाए। तभी एक सिपाही वहाँ पहुँचा। महामंत्री जी, महाराज इसी समय आपसे मिलने की इच्छा रखते हैं। ठीक है, जाकर महाराज के चरणों में मेरा प्रणाम करो, कहो मैं अभी पहुँचता हूँ। जैसी आज्ञा। सिपाही के जाने के बाद, भैया मैंने आपके खाने पीने की व्यवस्था करवा दी, आप लोग खा पी कर आराम करें, मैं महाराज से मिलकर आता हूँ। ठीक है, लेकिन ज़रा जल्दी लौटना। थोड़ी देर बाद, मुबारक हो महामंत्री जी, मैंने सुना कि आपको आपके बड़े भाई और भाभी इसी नगरी में मिल गए हैं। जी मिले तो, मिले तो लेकिन बड़े ही दयनीय अवस्था में। दुखी मत हो जाए, मुझे विश्वास है कि तुम्हारे रहते उन्हें अब किसी किस्म का कोई कष्ट नहीं होगा। ईश्वर करे ऐसा ही हो। कुछ देर चुप रहने के पश्चात राजा फिर बोले, तुम हमने आपको इस वक्त मेघातपुर राजा के बारे राजा के बारे में जानने के लिए बुलाया था। महामंत्री जी, क्या वहाँ की स्थिति अब ठीक है? जी हाँ, लेकिन यदि आप आज्ञा दे तो मेघातपुर और राजनगर के विषय में एक बात मैं आपको अवश्य बताना चाहूँगा। जय, अब तुम हमारे राजा के महामंत्री नहीं बल्कि हमारे शुभ चिंतक भी हो, अतः तुम्हें आज्ञा देने की कोई ज़रूरत नहीं, आज्ञा लेने की कोई ज़रूरत नहीं। जो कहना चाहते हो निसंकोच होकर कहो। तब सुनिए महाराज, मेरी सलाह है कि हमें शीघ्र से शीघ्र मेघातपुर और राजनगर के बीचों बीच एक नया नगर बना लेना चाहिए, ताकि दोनों देशों के बीच की दूरी कम हो जाए और आपको भी दोनों देशों का कामकाज चलाने में आसानी हो। वाह, बहुत खूब, आज हम फिर तुम्हारी बुद्धि का लोहा मान गए जय। हम सब भी कुछ ऐसा ही सोच रहे थे, लेकिन बेटे मैं चाहता हूँ कि यह महान कार्य तुम्हारे हाथों ही संपन्न हो तथा तुम राजनगर और मेघातपुर में एक छतर राज करो। यह आप क्या कह रहे हैं महाराज, मैं कुछ समझा नहीं। इनकार मत करना बेटा, वरना हमारा दिल टूट जाएगा। महारानी और मेरी यह हार्दिक इच्छा है कि तुम हमारी बेटी से विवाह कर लो। ठीक है महाराज, यदि आपकी यही इच्छा है तो मुझे यह विवाह स्वीकार है, लेकिन यदि आप इस संबंध में मेरे बड़े भैया और भाभी से मिल ले तो वो तुम इस बात की तनिक भी चिंता न करो। हम कल ही अपनी बेटी का रिश्ता उनके पास ले, ले उनके पास लेकर जाएँगे। तब मुझे आज्ञा दीजिए। अगले दिन ही राजा रानी ने जय के घर जाकर विजय और उसकी पत्नी से मिलकर जय के साथ अपनी बेटी का रिश्ता पक्का कर दिया। विजय जी, इस रिश्ते के उपलक्ष्य में हमारी ओर से छोटा सा उपहार स्वीकार कीजिए। और एक दिन बड़े, एक दिन शुभ मुहूर्त में जय और मीरा का विवाह बड़ी धूमधाम से संपन्न हुआ। इस खुशी के मौके पर जय भोजनालय के मालिक चारुदत्त यानी अपने मुँह बोले काका को भी बुलाना न भूला था। विवाह के कुछ दिनों बाद ही विधिवत जय का राज तिलक भी कर दिया गया। महाराज जय वर्मा जिंदाबाद, महाराज जय वर्मा जिंदाबाद। आज कितना शुभ दिन है, महाराज जय एक साथ दो देशों का राजा बन गया है। अगले दिन, अच्छा बेटा मैं आज्ञा दो, ईश्वर से प्रार्थना करना कि हमारी तीर्थ यात्रा सफल करे। आपकी तीर्थ यात्रा अवश्य सफल होगी पिताजी। और सबसे अशुभपूर्ण विदाई लेकर राजा रानी नंगे पैरी तीर्थ यात्रा को रवाना हो गए। राजपाट संभालना के संभालने के बाद नौ माह के भीतर भीतर जय ने मेघातपुर और राजनगर के मध्य एक विशाल नगर बनवा दिया, जिसका नाम उसने अपने बड़े भाई के नाम पर विजयनगर रखा। इसके साथ ही उसने अपने महल में एक इंसाफ का घंटा भी लटकवा दिया और पूरे देश में यह ऐलान करवा दिया कि जिस समय किसी को भी कोई फरियाद करनी हो, वह आधी रात के समय भी निर्भीक होकर वह घंटा बजा सकता है। प्रिय भगवान से मेरी यही प्रार्थना कि जब कभी इंसाफ का यह घंटा बजे, इंसाफ करने में मेरा हृदय मेरे हाथ कभी न कांपे। मुजरिम चाहे कोई भी हो, उसे सजा मिले। फरियादी मेरे दरबार में कभी निराश और दुखी होकर न लौटे, तथा मैं जब तक जीऊँ Insaf Ka Pujari बनकर ही जीऊँ। ईश्वर आपकी यह मनोकामना पूरी करेंगे स्वामी। और भगवान ने जैसे उनके सुन ली। अल्प समय के शासनकाल में जय के न्याय की चर्चा दूर दूर तक होने लगी। प्रजा अपने इस नए राजा के राज्य में जैसे निहाल हो उठी। लेकिन इसके ठीक विपरीत रामगढ़ गाँव में अजय वर्मा एक अत्याचारी के रूप में कुख्यात हो चुका था। उसने अपने यहाँ दर्जनों बदमाश पाल लिए थे तथा अपने भाई राजा जय के नाम पर रामगढ़ तथा आसपास के गाँव वालों को डरा धमकाकर धन और अनाज वसूल कर रहा था। इस घृणित कार्य में उसकी पत्नी बिमला का सबसे बड़ा हाथ था। हाँ हाँ गाँव वालों, आज मेरे लगान वसूलने का दिन है। ईमानदारी से अब अपना अपना लगान यहाँ जमाता जमा कराते जाओ, वरना तुम सब जानते हो कि मैं राजा का भाई हूँ, राजा जय वर्मा का बड़ा भाई। हाँ हाँ। गाँव के सभी धनी और गरीब लोग अपनी अपनी सामर्थ्य के अनुसार लगान के रूप में कुछ न कुछ अपने राजा के नाम पर भय से त्रस्त होकर उसके सामने रख देते। हाँ हाँ सब ठीक है, चलो साथियों, सारे सामान को गाड़ी पर ला दो और मेरी हवेली में पहुँचा दो। जो हुक्म मालिक। अजय और उसकी पत्नी अपनी कार्यवाही से प्रसन्न थे। इन बोरियों को यहाँ रखो संभाल संभाल के। परंतु कभी कभी अजय का मन एक अनजानी आशंका से कांप उठता था। बिमला, मेरे विचार से हमने बहुत धन इकट्ठा कर लिया, अब हमें यह गाँव छोड़कर कहीं और चले जाना चाहिए, वरना यदि किसी दिन जय को इस बात का पता चल गया तो वह हमें सजा देने से नहीं चुकेगा। दुनिया जानती है वह न्याय का पुजारी है। न्याय का पुजारी हूँ, न्याय का पुजारी होगा वह प्रजा के लिए, आपका तो वह छोटा भाई है।
सुनिए जी, आप हर स, हर समय मेरे सामने बुजदिली जैसे बातें मत किया कीजिए। जैसा मैं कहती हूँ वैसा करते जाइए, फिर देखना एक दिन हमारी हस्ती भी किसी राजा से कम नहीं होगी। ऐसे मौके बार बार नहीं आते, समझे? हाँ समझ गया बिमला, मैं पाप के दलदल में इतना डूब चुका हूँ कि अब तुम्हारी बात मानने के अलावा मेरे पास अन्य कोई चारा ही नहीं रहा। इस तरह अपनी पत्नी बिमला के कहने पर कहने में आकर अजय वर्मा पाप की और भी गहराई में डूबता चला जा रहा था तथा उसके अत्याचार भी दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे थे। एक दिन एक गाँव में, हाँ तुम तुम सब जानते हो मैं राजा का बड़ा भाई हूँ, तुम जो लगान और कर मुझे देते हो उसमें से तिहाई हिस्सा मुझे राजा को देना पड़ता है, तो चुपचाप अपने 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 हिस्से का लगान मेरे सामने रख दो। परंतु मालिक, हम गरीब किसान और लगान कहाँ से लाए? पहले ही तुम अपना सब, अब पहले ही हम अपना सब कुछ लगान के रूप में आपको दे चुके हैं। बकवास नहीं, मेरी बात कान खोलकर सुन लो। यदि दो दिन के भीतर भीतर मुझे इस गाँव से लगान नहीं मिला तो राजा जयवर्मा के आदेश से इस गाँव को जलाकर राख कर दिया जाएगा। गाँव वालों को राजा जयवर्मा का भय दिखा अजय वर्मा अपने लठैतों के साथ वापस चल दिया। हे भगवान, अब क्या होगा? इतनी जल्दी हम लगान का प्रबंध कहाँ से करेंगे? हीरा काका, आखिर कब तक आप लोग अत्याचारी अजय वर्मा के अत्याचारों को सहते रहेंगे? मेरी मानो तो महाराज के पास चलो। मैंने सुना वह बहुत ही न्यायप्रिय है। न्यायप्रिय हूँ, तुम तो मूर्ख हो गोपी। यह सारे अत्याचार राजा के कहने पर ही तो हम पर किए जा रहे हैं। अन्यथा सुनो तो मैं सुना तो मैंने भी है कि महाराज ने महल के बाहर आम प्रजा को, को सीधे न्याय देने के लिए एक न्याय का घंटा बंधवा रखा है। लेकिन लेकिन क्या काका? अरे बेटा, लेकिन क्या, वही ढाक के तीन पात, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, और होते हैं। सुनो मैं बताता हूँ। बड़े बड़े सैनिक अधिकारी भी राजा का बड़ा भाई होने के नाते अजय वर्मा से भयभीत रहते थे। नहीं भाई, मैं अजय वर्मा की शिकायत महाराज से नहीं कर सकता, आखिर वह उनका भाई है। यदि मैंने उसकी शिकायत की तो मुझे ही अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ेगा। तो मैं अजय वर्मा के अत्याचार सहने ही पड़ेंगे। मैं मजबूर हूँ भाई। ओ, इसलिए तो दिन प्रतिदिन अजय वर्मा का अत्याचार बढ़ता ही जा रहा है। दया मालिक सड़ाक, वरना तुम ही सोचो भाई के क्या देश में कोई ऐसा हौसलाबंद नहीं जो इंसाफ का घंटा बजा सके। अरे भाई, मुझे तो पूरा विश्वास है कि अजय को अपने राजा भाई की सह मिली हुई है। वो तो फिर हमें क्या करना चाहिए? वक्त से समझौता करके खामोश रहने में ही हम सबकी भलाई है। इसका मतलब यह हुआ कि हमें किसी भी तरह दो दिन के भीतर भीतर लगान का प्रबंध करना ही होगा। हाँ चलो भाइयों, अपना अपना काम करो, जैसे भी हो लगान का प्रबंध करो। हीरा काका ठीक ही कहते, चलो भाइयों चलकर अपने अपने काम धंधों में लगते हैं। और जिन्होंने किसी तरह और उन्होंने किसी तरह दो दिन के भीतर ही लगान का प्रबंध कर अजय के घर पहुंचा दिया। एक दिन एक दूसरे गाँव में, क्यों रे अरिया के बच्चे, तूने हमें लगान देने से मना कैसे किया?
मैंने तुम्हें बहुत लगान दिया, पर अब मैं तुम्हारे जबरन अत्याचार को हरगिज सहन नहीं करूँगा और न ही लगान में एक फूटी कौड़ी दूँगा। हम तो अब चीटी के भी पर निकल आए। भोलू कालू देखते क्या हो, आग लगा दो इसके झोपड़े को, लगान नहीं दे, लगान नहीं तो इसका घर भी नहीं। भोलू और कालू जैसे अपने मालिक की प्रतीक्षा में थे, दोनों मसाले जलाकर हरिया के झोपड़े की ओर बढ़े। नहीं नहीं, तुम लोग मेरे घर को नहीं जला सकते। अबे हट सामने से रामी। हाँ यह देख हरिया की पत्नी ने दौड़कर अजय के पैर पकड़ लिए। मालिक, मैं आपके पांव पकड़ती पड़ती हूँ, हमारा घर मत जलाओ, कुछ दिन बाद हम आपको लगान दे देंगे। नहीं गोमती, इस पापी अत्याचारी के पाँव पकड़ पकड़कर तुम मनुष्यता को मत लजा। अब इसके पाप का घड़ा भर चुका, एक दिन इसे अपने किए की सजा जरूर मिलेगी। छोड़ दे इस पापी के पाँव गोमती, मैं कहता हूँ छोड़ दे। क्या कहा, मैं पापी हूँ? हाँ, मैं एक बार नहीं सौ बार कहूँगा कि तू पापी अत्याचारी है। राम सिंह, इस बद बदजुबान कुत्ते को और इसके पिल्लों को पिल्ले को झोपड़ी में बंद करके आग लगा दो। रामखोर हमारे मालिक को पापी कहता है, ले मजा चक कुत्ते आ। मारने पीटने के बाद उन्होंने हरिया और उसके बच्चे को झोपड़े के भीतर धकेल दिया। नहीं, लेकिन इससे पहले कि गोमती अपने बच्चे और पति को बचाने के लिए कुछ कर पाती, बदमाशों ने झोपड़े को आग लगा दी। नहीं मेरे स्वामी, मेरा लालू, मेरा लालू। गोमती इस भयंकर सदमे को सह नहीं सकी और बेहोश होकर लुढ़क धरती पर लुढ़क गई। हाँ हाँ, गांव वालों देख लो हरिया के विरोध करने का नतीजा। कान को खोल कर सुन लो गांव वालों, यह एक सबक है तुम सब के लिए। तुम में से जो भी मेरा विरोध करेगा उसके साथ भी ऐसा ही सलूक किया जाएगा। तुम सब की भलाई इसी में कि लगान वक्त पर मेरे घर पहुंचा दिया करो। उसके बाद अजय अपने अत्याचार की निशानी जलती छोड़ वहां से कूच कर गया। गांव वालों ने तब बेहोश गोमती को संभाला। वो इसे होश आ रहा, काश हरिया ने लगान दे दिया होता तो आज इस अभागिन को यह दिन न देखना पड़ता। शीघ्र ही गोमती पूरी तरह होश में आ गई, लेकिन हाँ मेरा लाल, मेरे स्वामी सब जल गए, लेकिन मैं चुप नहीं बैठूंगी। मैं राजा से इंसाफ मांगूंगी, मैं इंसाफ का घंटा बजाऊंगी। हाँ हाँ, मुझे इंसाफ चाहिए। अरे यह तो पागल हो गई लगती है। अरे बुजदिलो, तुम चुप बैठ सकते हो, लेकिन मैं अब चुप नहीं बैठूंगी। मैं इस इंसाफ के पुजारी से चीख चीख कर मैं उस इंसाफ के पुजारी से चीख चीख कर पूछूंगी कि आखिर मेरे बेटे और पति ने क्या कसूर किया था जो उन्हें जिंदा जला दिया गया। तुम सब चूड़ियाँ पहनकर घर बैठो और अपने घर जलने का इंतजार करो। आहा। और गोमती पागलों की बात एक और दौड़ पड़ी। अरे गोमती कहाँ जा रही हो, जरा सुनो तो। राजा मुझे न्याय चाहिए, मेरे पति, मेरा बेटा। हाँ मैं आ रही हूँ राजा, तुमसे इंसाफ मांगने आ रही हूँ। आज मैं देखूंगी कि तुम कितने बड़े इंसाफ के पुजारी हो। गोमती को कोई होश नहीं था, उसके मस्तिष्क में सिर्फ एक ही विचार क्रोध रहा था, राजा से न्याय चाहिए। आखिर भोर होने से पहले ही वह राजा के महल जा पहुंची और घंटे के भय से सोए हुए जयवर्मा की नींद भंग हो गई। वो इस समय कौन इंसाफ का घंटा बजा रहा है, मेरे राज्य में किसे तकलीफ पहुंची है? जैसे वह उठने को हुआ, ठहरिए स्वामी, अभी तो भोर भी नहीं हुई। सैनिक भेजकर फरियादी को भोर होने तक रुकने का कहलवा दीजिए। नहीं महारानी, मैं उसे रोक नहीं सकता। यह घंटे का नहीं, प्रिय फरियादी की रोती हुई आत्मा का स्वर है। मुझे जाना ही होगा, वरना मेरे फरियादी की आत्मा दम तोड़ देगी और यह मेरे न्याय की हार होगी। नीचे पूछने पर टनटन एक नारी और फरियादी के रूप में, तुम्हारे साथ क्या जुल्म हुआ बहन? मुझे मुझे न्याय चाहिए महाराज। इतना कहते गोमती बेहोश होकर फर्श पर लुढ़क गई। वो इसे साथ किसी बात का बहुत गहरा सदमा पहुँचा है। जय ने तुरंत सैनिकों को बुलवाया। सैनिकों इस महिला फरियादी को हिफाजत में उठाकर हमारे शाही मेहमान खाने में ले चलो। जो आज्ञा महाराज, जब शाही मेहमान खाने में गोमती को होश आया तब तक रानी मीरा भी वहाँ पहुँच चुकी थी। कहो बहन, तुम्हारे ऊपर किस शैतान ने अत्याचार किया? मैं उसे उसके जुल्म की पूरी पूरी सजा दूँगा। आप उसे सजा नहीं दे सकते महाराज, आप उस पापी को कभी सजा नहीं दे सकेंगे। पहली मत बुझाओ बहन, जय वर्मा से तुम्हें पूरा पूरा न्याय मिलेगा, चाहे अन्यायी कोई भी क्यों न हो। हाँ बहन, तुम उस जालिम का नाम बताओ। तो अपने मन को मज़बूत कर अन्याय का नाम सुनिए महाराज, उसका नाम अजय वर्मा है, आपका सगा भाई है वह। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, हे ईश्वर, मैं जानती हूँ कि आपको विश्वास नहीं होगा और मुझे आपके दरबार में न्याय नहीं मिलेगा, लेकिन उसने तुम्हारे साथ जुल्म क्या किया है? तब गोमती ने अपने ऊपर अजय वर्मा द्वारा किए गए न्याय की सारी कथा जय वर्मा को सुना दी। सब कुछ सुनकर जय गंभीर हो उठा। यदि तुम्हारी बात सच साबित हुई तो मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ बहन कि तुम्हें न्याय अवश्य मिलेगा। अपराधी को बेशक वह मेरा भाई क्यों न हो, सजा अवश्य मिलेगी। अब तुम आराम करो बहन, मैं इसी समय सैनिकों को उसे गिरफ़्तार करने भेजता हूँ। और जय के हुक्म से सैनिकों ने उसी समय जाकर अजय को बंदी बना लिया। मैंने कहा था न बिमला, एक दिन हम इसी दशा में होंगे। चिंता न करे स्वामी, जय आपका बड़ा भाई है, वह आपका बाल भी बाका नहीं होने देगा। चुप कर दुष्टा, तेरी यह बकवास ही अब मुझे फांसी के तख्ते तक पहुंचाएगी। अजय को कारागार में डाल दिया गया तथा दो दिन में ही अजय ने अपने गुप्तचरों द्वारा अजय वर्मा के सभी अपराधों की गुप्त रूप से जाँच करवा ली। गोमती व गाँव वालों द्वारा अजय पर लगाए गए आरोप सही पाए गए। मेरा भाई इतना जघन्य अपराधी निकलेगा ऐसा मैंने कभी सोचा भी ना था, लेकिन एक राजा के नाते न्याय करना मेरा प्रथम कर्तव्य है। उसे कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। क्या सोच रहे हो स्वामी, क्या आप अपने भाई को सजा दे सकेंगे? हाँ। अगले दिन अजय को दरबार में अपराधी के रूप में प्रस्तुत किया गया। मुजरिम अजय, तुम पर लगाए गए सभी आरोप सही पाए गए। तुम एक मुद्दत से भोले भाले गाँव वालों को मेरे नाम से डरा धमका कर लूटते रहे तथा गोमती देवी के पति हरिया और उसके बच्चे को तुमने जीवित ही आग में झोंक कर उनकी हत्या कर दी। अतः जघन्य हत्याओं के व अन्य जुर्मों के लिए मैं तुम्हें सरेआम चौक पर फांसी लगाए जाने का हुक्म देता हूँ। नहीं, तुम मेरे भाई हो, तुम मुझे मौत की सजा नहीं दे सकते, जय नहीं दे सकते। तुम भूल रहे हो अपराधी हम तुम भूल रहे हो अपराधी हम राजा की गद्दी पर बैठे हैं और इस गद्दी पर बैठने वाला किसी का भाई, बाप या दोस्त नहीं होता, वह केवल Insaf Ka Pujari होता है और सिर्फ इंसाफ करता है।
इसके साथ ही मैं आदेश भी देता हूँ कि आज से गोमती देव, देवी के जीवन यापन का खर्चा उसे पूरी ज़िंदगी तक शाही खजाने से दिया जाएगा। महाराज अमर रहे। महाराज जयवर्मा जिंदाबाद। विमला भी उस समय दरबार में बैठी बैठी थी। खैर, कोई अफसोस की बात नहीं कि उन्हें फांसी की सज़ा हो गई। लगने दो उनको फांसी की, लगने दो उनको फांसी। मेरे लिए तो वे इतना धन छोड़ गए कि मैं सारा जीवन सुख से गुजार सकती हूँ। विजय और उसकी पत्नी भी उस समय दरबार में उपस्थित थे। वाह जय, न्याय पर तुमने, न्याय पर तुमने अपने सगे भाई को भी कुर्बान कर दिया। तुम सचमुच एक महान राजा हो। एक बड़े भाई के नाते तुम्हें मेरा आशीर्वाद है कि सदियों तुम्हें इस न्याय के लिए याद किया जाता रहेगा। अगले दिन प्रातः अपराधी फांसी पर चढ़ने से पहले यदि तुम्हारी कोई अंतिम इच्छा हो तो बयान कर सकते हो। मैं अंतिम बार अपनी पत्नी से मिलना चाहता हूँ महाराज। लेकिन इससे पहले कि जय सैनिकों को अजय की अंतिम इच्छा पूरी करने का आदेश देता, अजय की पत्नी बिमला भीड़ को चीर कर उसके सामने आ खड़ी हुई। मैं हाजिर हूँ स्वामी, कहिए क्या कहना चाहते हैं आप? मेरे पास आओ विमला, मैं तुम्हें नज़दीक से अंतिम बार जी भरकर देखना चाहता हूँ। मुझे अफसोस है स्वामी कि मैं आपको बचाने के लिए कुछ भी न कर सकी, लेकिन मैं अब भी बहुत कुछ कर सकता हूँ विमला। कहने के साथ ही अजय ने बिजली किसी तेज़ी के साथ निकट खड़े सैनिक की कमर से खंजर खींच लिया और यदि मैं नहीं बचा तो तू कैसे बचेगी दुष्टा? एक पल के लिए तो सब बोझ के रह गए, लेकिन फिर सैनिक और जल्लादों ने लपक कर अजय को दबोच लिया। तभी जय के साथ विजय और रानी भी दौड़कर वहाँ पहुँच गए। यह तुमने क्या किया अजय भैया, भाभी को ही मार दिया। आज बहुत आज तो बहुत देर हो गई जय, मेरे भाई यह काम तो मुझे बहुत पहले ही कर देना चाहिए था। इस दुष्ट स्त्री के बहकावे में आकर मैंने न केवल तुम्हारे और बड़े भाई, बड़े भैया भाभी के साथ जुल्म किए, बल्कि पाप की सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ अंत में फांसी के तख्ते तक पहुँच गया। काश इस डायन को मैं पहले ही मार डालता। खैर, मेरी अंतिम इच्छा पूरी हो गई जय, अब तुम अपना कर्तव्य पूरा करो। मुझे फांसी पर चढ़ाने का आदेश दो ताकि सब लोग मुझसे सबक ले सके। हाँ, कैसी विडम्बना है, कुछ भी तो नहीं कर सकता मैं। बड़े हृदय से जय ने जल्लाद को जय जल्लाद को अजय को फांसी पर चढ़ाने का इशारा किया और जल्लादों ने शीघ्र ही अजय को फांसी पर लटका दिया। जय वर्षों तक राजनगर और मेघातपुर पर राज्य करता रहा। उसके न्याय की चर्चा दूर दूर तक फैलती रही और मरने के बाद भी इस Insaf Ka Pujari को सदियों तक याद किया जाता रहा। समाप्त दोस्तों, बहुत बड़ी कहानी थी, ज़रूर सब्सक्राइब लाइक करना।